चलिए एक प्रोपर्टी और है जो बहुत ही पहुत जादा इंपोर्टेंट है यह बार बार पुछ जाती है उसे कहते हैं अधिटिव इन्वर्स इसका दूसरा नाम भी होता है इसे बोलते हैं नेगेटिव नंबर नेगेटिव ओफ अ नंबर देखिए नेगेटिव नंबर नहीं बोला मैंने मैंने ब automatically of a number कैसे समझ में नहीं आया देखिए धिया निजहां से सुनीगा जैसे मैंने number लिखा कोई तू यह प्लस का टूँए मैं इसमें क्या एड्ड करूँ कौशा number add करूँ कि ये 0 बन जाए क्या number add करूँ सोचिए तो मैं यहाँ पर add करूँगा minus का 2 क्योंकि 2 plus minus minus का 2 कट क्या आगिया 0 तो 2 का additive inverse या 2 का negative number negative मतलब minus का नहीं होगा negative इसका ultra negative number क्या होगा जी हाँ 2 का additive inverse कहलो या negative होई number negative numbers का क्या होगा minus का 2 क्योंकि इसको add करने से इसलिए बुला गया है additive inverse तो हम कहा सकते है additive inverse of 2 is minus 2 नहीं है सब्सक्राइब में देखे जैसे मैं लिखा minus का 3 इसमें मैं क्या add करूँ कौन सा number add करूँ कि ये 0 बन जाए तो minus का 3 में क्या add करने है plus का 3 देखे तो minus 3 के लिए additive inverse जी हाँ add inverse क्या होगा plus का 3 इसका उल्टा करना है तो उसी को बोलते negative अगर इन negative है तो plus plus का है तो minus एक और question करते हैं जैसे minus 1 by 2 मैं क्या add करूँ क्या add करूँ बताइए क्या add करूँ जी हाँ plus का 1 by 2 add कर दो तो क्या जाएगा 0 तो 1 by 2 का additive inverse कितना हो गया तो इसको एक journal form में किस तरह से लिखा जाता है देखिए आपको बताना है तो इसको कोई भी number है rational number है कोई भी number जैसे मैं लिख दिया ठीक है इसरे मैं इसे represent कर दिया तो इसमें क्या add करूँ अगर यह plus है तो भी minus का number add कर दो यह कितना जाएगा 0 अगर minus का कोई number दे रखा है तो इसमें क्या add करूँ भाया plus का number है तो add करोगे तो क्या जाएगा 0 तो यह number इसके यह number इसके additive inverse है यह number additive inverse है ठीक है बात समझ में आपको आ चुकी होगी तो एक और question छोड़ा सा question तो पुछ लेता हूँ जैसे 11 by 18 का added inverse क्या होगा जी हाँ minus के 11 by 18 क्योंकि cut के 0 मतलब add कर के clear इसी में एक identity और है जो कि आपको बता दी जायती है कि मुश्किल नहीं है additive inverse जब भी पूछे तो ध्यान में आज़िए क्या add करूं कि 0 बन जाए क्या add करूं कि 0 बन जाए तो उसी को बहुत है अज़िए असा बताओ minus का 3 plus का 3 minus का 2 plus का 2 हो गया minus का 1 by 2 plus का 1 by 2 यह यह रा additive inverse यह additive inverse इसका अज़िए रहा तो आपको समना आ चुका होगा अब चलते हैं दूसरा जो और भी इंपोर्टेंट है उसे बोलते हैं multiplicative inverse multiplicative inverse यह भी सेम ऐसी है कई सारे नियम हो गए है बट जब हम यह इसका use होगा हम बताते रहेंगे याद जाएगा यह इसको कहा कहा सकते हैं raci procal भी कहा जाते है इसका बार-बार use आएगा raci procal क्योंकि यह जो class है बहुत basic class है बहुत basic से एक एक number को बताया गया है ताकि आप बार-बार थोड़ना पड़ते हैं एक बार तो बने life में multiplicative मैं तो नाम लिखा है नहीं multiplicative inverse multiplicative inverse तो multiplicative inverse या कहलो reciprocal of a number किसी number का reciprocal या फिर कहो कि उसका multiplicative inverse एक ही चीज़ है देखो additive inverse में क्या कहा था क्या add करूँ कि 0 हो जाए बट multiplicative में हम क्या करेंगे कोई भी number है इसमें क्या multiply करूँ क्या multiply करूँ कि 1 आ जाए answer में तो इससे किससे multiply करूँगा जी हाँ 1 upon a कर दिया तो answer कितना आ गया 1 बात समझ में आगे example से करते है मुझे बताइए 9 का multiplicative inverse बताइए या फिर वैसे पूछेगा 9 का reciprocal बताइए तो कोई बात नहीं multiplicative inverse कहें या reciprocal समझ जाना इसमें क्या multiply करूँ कि क्या आ जाए 1 क्या multiply करूँ जी हाँ इसका नी चलिया हो 1 तो इसका multiplicative inverse कितना गया 1 by 9 7 upon 15 इसका multiplicative inverse या reciprocal क्या होगा इसमें क्या multiply करूँ प्लट दिया इससे क्या आप से नहीं आप से कहा है मैंने आप से कहा है 15 का reciprocal या फिर multiplicative inverse तो इसको उल्टा कर दीजिए 15 upon 7 माइनस का sign कहा लगाएंगे मैं पारबर इससे 17 क्यों लिए दे रहा हूं माइनस का ही है तो यह प्लट दीजिए पूरा इससे यह कटा इससे यह कटा यह आया 1 1 1 1 1 वन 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 जा 1 वन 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 जा 1 राणसर आया 1 तो reciprocal रिवर्स कर देने को ही बोलते है multiplicate inverse आपका बात सुन में आगे होगी जैसे एक question ओड़ता हूं माइनस 1 का multiplicate inverse यह reciprocal क्या हूँआ इससे divide मिली आलो 1 upon minus 1 minus 1 minus 1 कट गया तो कितना आ गया 1 और इसको मैं क्या क्या सकता हूं देखिए 1 upon minus 1 को इसको अपन लिए आलो और इसको यह नीचे रहेगा इसको मैं रहता हूं माइनस 1 माइनस 1 का multiplicate inverse यह reciprocal क्या होता है माइनस 1 ही होता है क्योंकि multiply गरके तो बन आ गया minus minus plus तो माइनस 1 का reciprocal कितना हो गया माइनस 1 यह इससे भी लिख सकते है 1 upon minus 1 बात एक ही है आपको बात समय में आ चुकी होगी तो इसको एक general form में कैसे लिख सकते हैं a के साथ इसका reciprocal क्या होगा जी हाँ dot का मल्दब multiply होता है तो 1 upon a इसका क्या है multiplicative inverse a का multiply inverse यह तो यह तो यह 1 बनेगा तो minus 1 का तो minus 1 हो गया कैसे हमें आपको सिखा दिया अच्छा minus 8 का multiplicative inverse क्या होगा बताइए तो इसको रैसी प्रोक करने जालो और इसको हम क्या ले सकते हैं उपर ले सकते हैं जी हाँ और इसको अटा दो तो minus 8 minus 8 ही बन गया नहीं इसको न उपर ले जाएंगे देखिए माइनस 8 का multiply करेंगे वन अपॉन माइनस 8 से यह पूरा नंबर multiplicative inverse के लाएगा reciprocal के लाएगा क्योंकि इससे मैंने इसको काड़ दिया तो क्या बच्छा वन तो आई होब आपको multiplicative inverse समझ में आ चुका होगा multiplicative inverse reciprocal का मतलब क्या यह की है क्या add करों की वन आ जाए आगे question करेंगे समझ में पूरी तरह से आ जाएगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में बाए